हेलो गाइस, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल टेक एफसी में। दोस्तों, आज की इस मॉडर्न वर्ल्ड में देखा जाए तो डेली ही कोई ना कोई गैजेट हमारे लिए बनता है जो कि हमारे कामों को आसान बनाने के लिए इन्वेंट किया जा सकता है। लेकिन सारे gadgets ही हमारे यूज में आए या फिर कहें सारे ही गैजेट सक्सेसफुल होते हैं तो कई सारे अनसक्सेसफुल भी, और उन सभी सक्सेसफुल और अनसक्सेसफुल gadgets में से कुछ शानदार और अच्छे gadgets आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, वीडियो स्टार्ट होगा मॉक्सी रोबोट से। बच्चे जब वो छोटे होते हैं तो वे फुल एक्साइटमेंट और जॉय में होते हैं और उन्हें नई नई चीजें ट्राई करने का बड़ा शौक होता है। ऐसे में अगर उनके सिबलिंग्स या फिर अगर पेट होते हैं तो वे दिन भर बिजी रहते हैं, लेकिन अगर चाइल्ड सिंगल है तो उसे बिजी रख पाना काफी ज्यादा मुश्किल होता है। और इसलिए बनाया गया ये शानदार सा छोटा सा रोबोट जो कि नॉर्मल ह्यूमंस की तरह चल फिर तो नहीं सकता, लेकिन एक किड की तरह बच्चों के साथ इंटरेक्ट जरूर कर सकता है। ये दिन भर किड्स को छोटे मोटे टास्क जैसे कि कोई सी बुक्स की स्टोरीज पढ़ना, कोई ड्राइंग बनाना, इस तरह के अलग अलग टास्क देता रहता है और इसे वॉइस कमांड के थ्रू ऑन या ऑफ भी कर सकते हैं। इसके साथ ही पेरेंटल कंट्रोल के लिए इसे स्मार्टफोन में इसकी एप्लीकेशंस के साथ ऑपरेट कर अलग अलग टास्क दिए जा सकते हैं और अपने चाइल्ड का डेटा इसमें स्टोर करके रखा जा सकता है। इसके अलावा अपने बच्चों से बेटर इंटरेक्शन या फिर कम्युनिकेशन इस एप्लीकेशन के थ्रू ही फीड करनी होती है और इसे फर्स्ट टाइम इसे पेयर करना अपने एप्लीकेशन क्यूआर कोड को रोबोट के थ्रू स्कैन हो जाएगा, जिससे कि इससे अपने किड को अलग अलग टास्क के थ्रू बिजी रखा जा सकता है। Number ten, the crown by Neurosity. आज के इस मॉडर्न वर्ल्ड में हर कोई मल्टीटास्किंग करना चाहता है जिससे कि वो अपना अच्छा खासा टाइम सेव कर सके, और ऐसे में हम दिन पर दिन तेजी से डिस्ट्रैक्ट होते चले जाते हैं और हमारा किसी भी काम में कोई मन ही नहीं लगता। और उस डिस्ट्रैक्शन को रिड्यूस कर काफी हद तक मिनिमम करने के लिए बनाया गया ये शानदार सा device क्राउन, जिसे पहनकर आप किसी रियासत के राजा तो नहीं बन पाएंगे, लेकिन आप अपने काम पर अच्छे से फोकस जरूर कर पाएंगे, क्योंकि ये एक तरह का डबल ई जी यानी कि इलेक्ट्रियन सेफलोग्राम device है, जिसमें कि आठ तरह के अलग अलग सेंसर और दो हैप्टिक मोटर्स लगी हुई है। इसके अलावा इसमें खुद का quad core processor, one GB की रैम और एट जीबी का इंटरनल स्टोरेज भी मिल जाता है, जिसकी हेल्प से आपके माइंड को ऑब्जर्व और उसे डिस्ट्रैक्शन से अलग किया जा सकता है। इसमें लगी लिथियम आयन बैटरी की वजह से इसे एक बार फुल चार्ज कर लेने के बाद कंटिन्यूसली तीन घंटे तक यूज में लिया जा सकता है। अराउंड sixty five thousand nine hundred ninety eight rupees में आने वाला ये गैजेट आपके माइंड की सभी एक्टिविटीज को मॉनिटर करके एक तरह की रिपोर्ट भी प्रिपेयर करेगा, जिससे कि ये इजीली आइडेंटिफाई किया जा सकता है कि किस टाइम पर हम सबसे ज्यादा फोकस रहते हैं और किस टाइम पर सबसे ज्यादा distracted. Number nine, zero time को वॉच। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर डेली विजिट करते हैं, इस चैनल पर जैकब एंड को कंपनी की लग्जरियस कई सारी वॉच देख रखी होंगी, लेकिन जीरो टाइम नाम की इस कंपनी ने कुछ इसी तरह की वॉच डिजाइन की जो कि पूरी तरह से एक मैकेनिकल वॉच। और इन मैकेनिकल वॉच की प्रॉब्लम यह है कि एक तो इन्हें काफी टाइम और मेहनत से बनाना पड़ता है, और अगर इसका एक छोटा सा पार्ट भी इधर से उधर हुआ या फिर उल्टा से सीधा जुड़ा तो पूरी की पूरी वॉच की वर्किंग ही खराब हो जाती और सारी मेहनत बेकार हो जाती। खैर, इस वॉच को जापानीज कंपनी ने अफोर्डेबल प्राइस पर लॉन्च किया है, जो कि जैकब एंड को की वॉच से काफी हद तक चीपर रेट में आपको मिल जाएगी। की प्राइस चार हजार डॉलर ही, जबकि लुक तो इसका भी लग्जरियस है बट उतना भी नहीं।
Number eight, Mojo vision lens. दोस्तों, इस शानदार से hitech लेंस आपके देखने का पूरा का पूरा व्यू ही चेंज कर सकते हैं, क्योंकि इन्हें पहनने के बाद आपका पूरा विजन पूरा का पूरा तो नहीं बट कुछ कुछ वैसा ही हो जाएगा जैसा कि जस्टिस लीग में साइबर्ग का था। और ऐसा करने के लिए इन लेंस में बायोसिफ सेंसर, इमेज सेंसर और मोशन सेंसर का इस्तेमाल हुआ है। ये लेंस हर एक पर्सन के लिए स्पेशली डिजाइन किए गए हैं, जिससे कि हमारी आंखों में एकदम परफेक्टली फिट हो जाते हैं और नेचुरल भी लगते हैं। साथ ही इसमें नॉर्मल व्यू के अलावा भी कई सारी अलग-अलग इन्फॉर्मेशन देखने को मिलती है और इनसे जो हमारा नॉर्मल व्यू है वो बिल्कुल ब्लॉक नहीं होता। खैर, इसके बारे में और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Number seven, Electra VR headset and simulator. Basically ये एक तरह का एडवांस वीआर हेडसेट है जो कि स्पेशली गेमर्स को ध्यान में रखकर बनाया गया है, क्योंकि इसमें लगे डुअल लेंस और आई के अकॉर्डिंग ही ये एडजस्ट हो जाते हैं और इसकी इमेज क्वालिटी भी किसी भी नॉर्मल वीआर हेडसेट से काफी अच्छी है। इसके अलावा ये पहनने में काफी हद तक लाइट वेट एंड कंफर्टेबल है, जिससे कि गेम अच्छे से एंजॉय किया जा सकता है और इस गेमिंग को और भी ज्यादा एडिक्टिव और एंजॉयबल बनाया जा सकता है। स्पेशली जिन्हें कार रेसिंग गेम में मजा आता है उन लोगों के लिए डिजाइन किया गया है इलेक्ट्रा एक्स टू रेसिंग सिमुलेटर, जिसमें गेम खेलने के लिए किसी तरह की जॉयस्टिक या फिर किसी तरह के दूसरे कंसोल की कोई जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इसकी चेयर पर बैठते ही आपको कुछ इस तरह की फीलिंग आएगी जैसे कि आप रियल में किसी कार रेस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और आपके हाथों में एक रियल स्टीयरिंग व्हील होगा जिससे आप अपनी कार को ऑपरेट कर पाएंगे। खैर दोस्तों, ये गैजेट आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Number six, Bliss table. Basically ये एक तरह की hitech एंड एडवांस टेबल है जिसे कि आप अपने वर्क, पार्टी, एंटरटेनमेंट जैसे किसी भी काम में इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये एक तरह की इलेक्ट्रिकल टेबल है, इसलिए इसमें कई सारे अलग-अलग कंपार्टमेंट भी आपको मिल जाएंगे, जिसमें कि आप अपने ड्रिंक को रख सकते हैं, जिससे कि आप अपने किसी भी लाइव मैच का कोई भी शॉर्ट ड्रिंक की वजह से मिस नहीं करेंगे। और अपने स्मार्टफोन को चार्ज करने के लिए इसमें अलग से सेपरेट कंपार्टमेंट भी दिया हुआ है, जिसमें कि मल्टीपल स्मार्टफोन को एक साथ चार्ज किया जा सकेगा। और इसमें लगी कलरफुल एलईडी लाइट्स इसे और भी ज्यादा खूबसूरत और एडवांस और hitech भी बना देती है। अराउंड 47,668 रुपीज में आने वाली ये टेबल हाइट वर्किंग के लिए भी परफेक्ट है, जिससे कि आसानी से एक जगह बैठे बैठे एंजॉय करते करते काम भी हम कर सकते हैं। बट अगर इसमें इनबिल्ट स्पीकर भी होते तो ये फर्नीचर टेबल और भी ज्यादा खास हो जाती। चलिए आगे बढ़ते हैं। नंबर फाइव, पू पेल। अपने अपने घरों में पेट पालना और उनके साथ अच्छे से रहना और खेलना, उन्हें घूमने ले जाना, ये तो हुई एक साइड की स्टोरी, और उनकी अच्छे से केयर करना। लेकिन इन सभी में इसका जो वर्स्ट पार्ट है वो है अपने पेट की पूप को क्लीन करना, और ऐसा करना सबसे वर्स्ट पार्ट लगता है। और इसी वर्स्ट पार्ट को ईजी करने के लिए डिजाइन किया गया ये शानदार सा गैजेट, जिसमें कि बड़ी ही ईजी वे में अपने हाथों को गंदा किए बिना पूरा किया जा सकता है, जिसमें जस्ट आपको सिंपल सी पॉलीथीन ऐड करनी है और इसके बाद आपका पेट कभी-कभी सरप्राइज पैकेट क्यों ना डिलीवर कर दे, आप उसे आसानी से क्लीन कर सकते हैं। ये पूरी तरह लॉक रहता है, इसलिए इससे ना तो किसी तरह की गंदगी होने का कोई चांस है और ना ही कोई किसी तरह की स्मेल आने का।
Number four Rodmi X twenty S. हमारे घरों में बच्चों के शूज के निशान, फूड आइटम्स का इधर उधर बिखरना सब कुछ चलता ही रहता है और इसलिए डिजाइन किया गया यह अमेजिंग सा क्लीनिंग गैजेट जो कि आपके घर की क्लीनिंग को और भी ज्यादा इजी बना देगा। इसमें मॉपिंग के लिए ड्राई, स्टैंडर्ड और वेट तीन तरह के अलग अलग मोड्स भी आपको मिलेंगे, जिसे कि आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। और जस्ट वन क्लिक में ही ये खुद को क्लीन कर लेता है और 25 सेकंड्स में ये काम कंप्लीट हो जाता है। और इसमें लगे 138 वॉट के सक्शन पावर से इधर उधर बिखरे हुए छोटे से लेकर बड़े पार्टिकल इसमें बड़े आसानी से आ जाते हैं, जिससे कि किसी भी सरफेस पर इसे चलाया जा सकता है। और इसके कंटेनर के फुल हो जाने के पर इसे सिंपली खाली भी किया जा सकता है। खैर एडवांस गैजेट तो ये है ही, क्योंकि इसमें कई सारे अलग अलग काम किए जा सकते हैं, लेकिन इसका जो प्राइस है वो करीब करीब उनतीस हजार दो सौ अठहत्तर है, जो कि मुझे इंडियन कंट्री के हिसाब से थोड़ा कॉस्टली लगा। नंबर थ्री, फोन पेड। वैसे तो हम अपना बहुत सारा काम अपने स्मार्टफोन से ही कर लेते हैं, लेकिन वो जो स्क्रीन होती है वो काफी हद तक छोटी होती है। सो अगर आप अपने फोन की स्क्रीन को बढ़ाना और अपने काम के पोटेंशियल कैपेबिलिटीज को इंक्रीज करना चाहते हैं तो आप इस शानदार से मॉनिटर स्क्रीन को जरूर से देख सकते हैं। इसे जस्ट अपने स्मार्टफोन की केबल्स के थ्रू कनेक्ट करते ही आपके स्मार्टफोन की होल स्क्रीन इस बड़ी सी मॉनिटर स्क्रीन पर आ जाएगी। 15.6 इंच वाले इस डिस्प्ले की बेजल्स भी काफी ज्यादा थिन है और इसकी स्क्रीन भी फुल एच डी प्लस है, जिससे कि आप बड़ी सी मल्टी टच स्क्रीन में गेम खेल सकते हैं, कोई अच्छी सी मूवी देख सकते हैं या फिर इसके कीबोर्ड और माउस को अटैच करने के बाद इसे एज अ पीसी भी आप यूज कर सकते हैं। हालांकि पीसी जैसी परफॉर्मेंस तो ये देगा नहीं, लेकिन उसके जैसा फील आपको जरूर दे देगा। और रही बात फोन के डिस्चार्ज होने की, तो इसे फोन से कनेक्ट करने के बाद आपका स्मार्टफोन अपने आप ठीक ठाक कंटिन्यूसली चार्ज होता रहेगा। छोटा है इसलिए इसे आप अपने बैग में रखकर कहीं भी लेकर जा सकते हैं और यूज कर सकते हैं। और इन्हीं सब रीजन की वजह से अराउंड twenty one thousand two hundred six rupees में आने वाला ये फोन पे Viotech Link Q touch Asus M B sixteen A M T और डेस्क लैब से बेटर है। Number two, union multi tool. Basically ये एक छोटा सा मल्टी टूल गैजेट है जिसकी हेल्प से आप अपने घरों में यूज होने वाले अप्लायंसेज या फिर किसी भी तरह की दूसरी मशीनों को ओपन या फिर क्लोज कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें अलग अलग तरह के कस्टमाइजेशन करके अपने लिए जरूरत के हिसाब से आप टूल बना सकते हैं और इसमें लगी शार्प ब्लेड से मेटल और वुडन दोनों ही तरह के आइटम्स को कट कर सकते हैं। अप्रॉक्स seven thousand six hundred thirty nine rupees में आने वाला ये गैजेट देखा जाए तो होम यूज में कम बट किसी आउटडोर या फिर कमर्शियल प्लेसेस में यूज करने के लिए ज्यादा आता है, इसलिए इसे इतने रुपए में परचेस करना तो मुझे वर्थ नहीं लगता। सो फाइनली बढ़ते हैं हमारे आखिरी गैजेट की तरफ, जिसका नाम है ओमेगा ज्ञान चार्जर। हमारे घरों में अब इलेक्ट्रिक device इतनी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं कि जिसकी कोई हद नहीं, इसलिए अब हमें जरूरत है तो कुछ ऐसे टूल की जो कि हमारे मल्टीपल gadgets को सेम टाइम पर सेफ इफिशिएंसी के साथ चार्ज कर दे। तो मिली इस छोटे से मगर शानदार चार्जर से, जिसका साइज तो एक कार्ड के साइज से भी छोटा है, लेकिन इसमें जो पावर है वो 200 वाट की, इसके जो प्रॉन्ग्स हैं वो 180 डिग्री में इसीलिए रोटेट हो जाते हैं, इसलिए इसे कहीं भी आसानी से किसी भी डायरेक्शन में चार्ज किया जा सकता है। आपके कई सारे अलग अलग बल्कि चार्जर्स को ये अकेला ही रिप्लेस कर सकता है, क्योंकि इसमें टू यूएसबी ए और टू यूएसबी पोर्ट्स दे रखे हैं, जो कि एप्पल, सैमसंग, ओप्पो, हुआवेई जैसे बड़े-बड़े सभी ब्रांड्स को सपोर्ट कर लेता है। इसमें सेम टाइम पर अप टू फोर डिवाइसेस को चार्ज किया जा सकता है। अराउंड seven thousand three hundred forty five rupees में आने वाला इस चार्जर का एक स्मॉलर वर्जन भी है, जो कि साइज में इससे छोटा है और पावर में भी, क्योंकि ये हंड्रेड what तक का पावर ही प्रोवाइड करता है। इसी के साथ इसके अलावा इसमें अटैचमेंट को ऐड करके इसे वर्ल्ड की किसी भी कंट्री में यूज किया जा सकता है। सो कंसेक्यूटिवली आप तीन या चार डिवाइसेस को एक साथ चार्ज कर पाएंगे with the same amount of power. दोस्तों, ये थे वो छोटे बड़े सभी एडवांस और यूजफुल गैजेट जिन्हें कि आप अपने डेली बेसिस पर यूज कर सकते हैं। खैर, वीडियो कैसी लगी मुझे, वीडियो के गैजेट कैसे लगे मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आ चुकी है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन को हिट करने के साथ, ताकि आगे आने वाली कोई भी अपडेट आपसे मिस ना हो। मैं मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।